Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग BYJU'S KCA president cup T twenty की बात करेंगे, जो कि मैच होगा यहाँ पर KCA Panthers versus KCA Tuskers के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे स्मॉल लीग में लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ग्रैंड लीग में पिक कर सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, लास्ट में हमारी फैंटासी टीम देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर कर लेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आपको यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट इसी यूट्यूब चैनल पर कवर की जाएंगी। इसके साथ साथ आपको यहाँ से सुकन मलेशिया टी ट्वेंटी के वीडियोज मिल जाएंगे, साथ में यहाँ से ई सी सी इंटरनेशनल टी ट्वेंटी के वीडियोज मिल जाएंगे। तो सारे अच्छे मैचेस की वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाला है। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लेना है, साथ ही में telegram channel से जुड़ जाएगा, क्योंकि फाइनल अपडेट और टीम वगैरह आपको telegram channel पर मिलने वाली है। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी टेलीग्राम का लिंक अटैच किया है। इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे तो टेलीग्राम में जाकर आपको सर्च करना है FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आपको सर्च करना है at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर मिलने वाली है। तो बात करें इस मैच की, तो ये मैच सुबह में नौ बजे सनातना धर्मा कॉलेज ग्राउंड अलापुजा में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट की बात की जाए तो ऐसे बैटिंग के लिए देखो यहाँ पर तो डिफिकल्टी थी वुमन मैचेस के लिए, लेकिन यहाँ पर अच्छे खासे रन बन सकते हैं। इवन पहली मैच के अंदर यहाँ से वन एटी थ्री रन का स्कोर हुआ था, तो स्कोर बन सकता है ऐसे एक सौ चालीस के आसपास तो आराम से बन सकता है। अभी तक चार मैचेस खेले गए, जिसमें से तीन बार चेजिंग करने वाली टीम ने जीती। तो I think जो भी टीम टॉस जीतेगी पहले चेज करना पसंद कर सकती है। सबसे पहले बात करते हैं ऐसी टीम पैंथर्स की। एक मैच खेली, हार के आ रही है। ओपनिंग में कौन आया था यहाँ पर? नील सनी और ऐसे विष्णुराज दोनों ने ओपनिंग करवाई। देखो वैसे उम्मीद तो ऐसे रोहन कुन्नू कुन्नूमल की थी और लास्ट मैच खेले नहीं, शायद अगली मैच भी नहीं खेलेंगे। ये दोनों ने ओपनिंग किया। अभी इंपॉर्टेंस की बात करें, देखो नील सनी जो है बैटिंग के साथ साथ ओवर्स वगैरह करवा लगते हैं, लेकिन लास्ट मैच के उनकी ज़रूरत पड़ी नहीं। वैसे ज़रूरत पड़ेगी टीम को तो यहाँ से दो से तीन ओवर्स की गेंदबाजी करवा सकते हैं, तो इनको रिस्की तौर पर ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। बाकी विष्णुराज डेफिनेटली आपकी टीम के अंदर रहने चाहिए, विकेट कीपर बल्लेबाज है और ज़बरदस्त बल्लेबाजी करवाते हुए नजर आ सकते हैं। दस मैच के अंदर दो सौ इकतीस रन किए थे पिछली सीजन की बात की जाए तो। तो इनफॉर्म बैट्समैन है, लास्ट मैच के अंदर जीरो पे आउट हो गया, तो इसका एडवांटेज आपको मिल सकता है। तो विकेट कीपिंग सेक्शन से आप लोग यहाँ से विष्णुराज को ट्राई कर सकते हो। इवन यहाँ से कैचिंग से स्टंपिंग से भी अच्छे खासे पॉइंट्स दे सकता है। वत्सल गोविंद लास्ट मैच के अंदर भी मैंने यहाँ से आपको कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप की चॉइस दी थी, जहाँ पर उन्होंने फोर्टी थ्री रन किए। आ, इनके कुछ पिछली पाँच मैच के लिस्ट के आंकड़े मिले जहाँ पर उन्होंने दो सौ बयानवे रन किए हुए। तो ज़बरदस्त प्लेयर यहाँ से एक बार फिर से <coughs> मैं इनको कैप्टन या वाइस कैप्टन करते हुए जा सकता हूँ। तो हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, डेफिनेटली मैं इनको लेके जाऊंगा। बाकी जोफिन जोन्स भी एक एज अ प्लेयर के साथ कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप की चॉइस है। फोर्टी नाइन रन किए थे लास्ट मैच के अंदर, तीन ओवर्स की गेंदबाजी की, विकेटलेस रहे। ओवरऑल दस मैच के अंदर आठ विकेट है और इक्कीस पॉइंट तीन ओवर्स की गेंदबाजी करवाते हुए। तो गेंदबाजी से यहाँ से अच्छे खासे पॉइंट्स आपको दे सकते हैं। इवन बैटिंग भी खासी तगड़ी खासी अच्छी खासी यहाँ से बैटिंग करवा लेते हैं। वैसे जोफिन जोज आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, इनको डेफिनेटली आपको लेके जाना है। बाकी अक्षय चंद्रन, ये बंदा भी आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टनशिप की चॉइस रहेगा। इवन टीम की भी कैप्टनशिप करवा रहा है और आपकी टीम की भी यहाँ से कैप्टनशिप करवा सकते हैं। ऐसे अक्षय चंद्रन लेफ़्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज है। चार मैच के अंदर पिछली चार मैच की बात करूँ तो इससे पहले वाले जहाँ पर तीन विकेट निकाला था, बत्तीस रन किए हुए थे, नौ ओवर्स की गेंदबाजी। हर एक मैच के अंदर ऐसे तीन से चार ओवर्स पूरी करवाएगा। मेन प्लेयर यहाँ से मिडल ओवर्स वगैरह में विकेट चटकवाने के माहिर है तो इनको जरूर ट्राई करेंगे। वन लास्ट मैच के हमारे कैप्टन थे, देखो यहाँ पर लास्ट मैच के अक्षय चंद्रन हमारे कैप्टन थे, जहाँ पर दो विकेट निकाले और एक बार फिर से भी मैं इनको कैप्टन या वाइस कैप्टन करते हुए जा सकता हूँ। बाकी रोजित रोजित गणेश ओके ओके रहेंगे, इनको आपको तो ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करना है। Akhil Skaria very important pick. Even यहाँ से इस मैच की बात करूँ तो कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के लिए सबसे बढ़िया पिक रहेंगे। पिछले मैच के अंदर एक विकेट निकाला, लेकिन इससे पहले और पिछले सीजन की बात करूँ तो दस मैच के अंदर एक सौ पाँच रन और यहाँ से तेरह विकेट निकाले थे। देखो कैपेसिटी इनकी यहाँ से तीस पैंतीस रन की तो है, तो रन अच्छे खासे करवाते हुए नजर आ सकते हैं। वन विकेट अच्छी खासी चटका सकते हैं। लास्ट मैच के अंदर दस मैच के अंदर तेरह विकेट निकाली थी, तो आगे भी यहाँ से दो से तीन विकेट या फिर तीन से चार विकेट कभी भी यहाँ से निकाल के दे सकते हैं। अखिल के एज अ प्लेयर तो इंपॉर्टेंट, इवन कैप्टन वाइस कैप्टनशिप की चॉइस रहेगी। संजू संजीव लास्ट मैच के अंदर काफ़ी नीचे खेले, दस मैच खेले ओवरऑल जहाँ पर दो सौ पंद्रह रन किए हुए। वैसे लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी भी करवा लेते हैं, लेकिन इनके गेंदबाजी के कोई भी आंकड़े मिले नहीं है, तो गेंदबाजी से कोई उम्मीद भी नहीं करेंगे। लास्ट मैच के अंदर बैटिंग से तेरह रन किए। ओवरऑल बात की जाए तो पिछली सीजन के अंदर दस मैच के अंदर दो सौ पंद्रह रन किए थे, तो इनको रिस्क के तौर पर ट्राई कर सकते हो। आनंद जोसेफ को आप लोग रिस्क के तौर पर ट्राई कर सकते हो। लास्ट मैच के अंदर विकेट लेस रहे, लेकिन ओवरऑल छः मैच के अंदर नौ विकेट निकाला हुआ है। पिछली छः मैच की बात करें तो राइट हैंडेड बैटिंग के साथ साथ यहाँ से राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाज है, तो इनको आपको रिस्क के तौर पर या फिर चार मेंबर, पाँच मेंबर, ग्यारह मेंबर या फिर यहाँ से ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करना है। बाकी विष्णु पी कुमार इंपॉर्टेंस रह सकते हैं, लेकिन लास्ट मैच के अंदर वो सिर्फ दो ही करवाए, तो थोड़े रिस्की टाइप के पिक है, हालांकि इनके ऊपर भरोसा कर सकते हो। आठ मैच के अंदर आठ विकेट बंदे ने छब्बीस ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए निकाली हुई है, तो इनके ऊपर पूरा भरोसा कर सकते हो। बाकी पवन राज की बात की जाए तो सात मैच के अंदर ग्यारह विकेट निकाले हुए, ये भी लास्ट मैच के अंदर विकेट लेस रहा था। तो देखो ये तीनों ही प्लेयर जो है आपको अलग से यानी कि एक्स्ट्रा एडवांटेज दे सकती है। देखो तीनों ही कोई विकेट नहीं मिली है, लेकिन तीनों ही गेंदबाज काफ़ी अच्छे हैं, तो अगली मैच के अंदर तीनों से ही उम्मीद रहेगी। I think शायद यहाँ से पवन राज या फिर आनंद जोसेफ को तो जरूर ट्राई करेगा। देखो पवन राज ने पिछली सीजन के अंदर ही यहाँ से सात मैच के अंदर ग्यारह विकेट निकाली, जहाँ पर हर एक मैच के अंदर बंदा यहाँ से दो से तीन विकेट निकाल सकता है, तो इनको आप लोग ट्राई कर सकते हो। स्टार्टिंग में ऐसे ए जोसेफ एक स्केरिया स्टार्ट करेंगे, डेथ ओवर्स में ऐसे जोसेफ और एक स्केरिया डेथ ओवर्स में आएंगे। बाकी बेंच में से अगर कोई भी खेलता है तो इनके स्टैट्स वगैरह आपको telegram channel पे मिलेंगे, तो जल्दी से जाके आपको telegram channel को ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि अपडेट वगैरह और फाइनल टीम वगैरह आपको वहीं पर मिलने वाली है। बात करें ऐसे तस्कर्स की तो यहाँ से वरुण नायावर, नायानार और यहाँ से रबिन कृष्णा एम, यहाँ से दोनों ने ओपनिंग किया। रबिन कृष्णा ऐसे बैटिंग के साथ साथ दो ओवर्स की गेंदबाजी भी करवाई, जहाँ पर विकेट भी निकाली। तो एज अ प्लेयर के साथ ज़्यादातर पब्लिक आपको कैप्टन या वाइस कैप्टन करते हुए नजर आ सकती है इनको।
देखो विकेट कीपिंग सेक्शन में दिखेंगे नायावर, लेकिन I think मुझे लगता है तब तक के लिए हमें आ, सामने वाली टीम के बारे में यानी कि विष्णु के साथ जाना चाहिए, तो मैं इनके साथ जाऊंगा। बाकी रोहन प्रेम की बात करूँ तो इस टीम के सीनियर प्लेयर हैं और काफ़ी कुछ सीखते हैं इन इनसे दूसरे प्लेयर, तो हमें इनसे भी कुछ सीखना चाहिए। टीम की कैप्टनशिप करवा रहे हैं और इनके ऊपर भरोसा कर सकते हो, इनको एज अ प्लेयर यहाँ से ट्राई कर सकते हो, क्योंकि ज़्यादा फास्ट तो नहीं खेलते लेकिन यहाँ से ठीक ठाक स्कोर करते हुए नजर आ सकते हैं। इवन क्लासिकल बैट है, सत्तावन मैच के अंदर करीबन उनतीस के वजह से बारह सौ पचहत्तर रन, साथ में ग्यारह विकेट। तो यहाँ से बैटिंग से और बॉलिंग से दोनों ही से उम्मीद कर सकते हो आप लोग, और आपको एडवांटेज दे सकता है। और शॉन रोजर्स के मैंने पिछले कुछ मैचेस के आंकड़े देखे थे जहाँ पर वो रिसेंटली ज़बरदस्त फॉर्म में थे। <clears throat> इसके लिए मैंने यहाँ से आज इनको डिफरेंशियल में लिया था। हालांकि अपना नसीब बहुत ही ख़राब था आज की दोनों ही मैच में, तो ये बंदा तीन रन पे आउट हो गया। लेकिन मार्क my word, यहाँ से आप नोटिस करके रखिएगा, अगली मैच के अंदर या फिर अ, अगली दो तीन मैच के अंदर ही इनकी तरफ से चालीस पचास रन का परफॉर्मेंस आएगा। ये मेरा वर्ड है और ये आपको मार्क करके रखना है, इसी शब्द को आपको मार्क करके रखना है कि मैंने ऐसे शॉन रोजर्स के बारे में क्या बोला है कि चालीस पचास रन अगली दो से तीन मैच के अंदर इनकी तरफ से आ सकते हैं। बाकी विनोद मनोहर ने लास्ट मैच के अंदर एक विकेट निकाला, तो इनको आप लोग ट्राई कर सकते हो। और वीके सेरंग ने एक ही गेंद की गेंदबाजी की थी, बैटिंग से काफ़ी नीचे है, लेने का कोई मतलब बनता नहीं है। आदित्य कृष्णन को जरूर ट्राई करेगा। उनतीस रन किए तो दो ओवर्स की गेंदबाजी की थी, विकेट लेस रहे थे, लेकिन ओवरऑल तीन मैच के अंदर चार विकेट निकाला हुआ है और ज़बरदस्त प्लेयर है, ये डेफिनेटली आपकी टीम के अंदर रहना चाहिए। अनस रिसेंटली इतने अच्छे टच में नहीं है, लेकिन लास्ट मैच के अंदर बाईस रन किए सिर्फ यहाँ से आठ गेंदों के अंदर, तो अच्छी की है, लेकिन लास्ट मैच की बैटिंग से काफ़ी नीचे है, तो शायद मैं इनको लेके नहीं जाऊँगा। बाकी आफ्ताब ऋषभ के ऊपर आप लोग रिस्क ले सकते हो, उनको आप लोग ट्राई कर सकते हो। हरी ने लास्ट मैच के अंदर दो ही ओवर्स की गेंदबाजी की, काफ़ी रिस्की रहेंगे ऐसे। सुरेश भी काफ़ी रिस्की टाइप के, हालांकि सुरेश को आप लोग ट्राई कर सकते हो और इन दोनों प्लेयर्स में से किसी एक को आपको रिस्की तौर पर लेना है, लेकिन सुरेश को आप लोग एज अ प्लेयर ट्राई कर सकते हो। अभी देखो ये प्लेयर की बात करें जैसे विनिल टी एस, भाई इन्होंने अगली मैच के अंदर यानी कि पिछली मैच के अंदर हमको धोखा दे दिया। ज़बरदस्त प्लेयर यहाँ से सात मैच के अंदर चौदह विकेट, और रिसेंटली मैंने यहाँ से चार मैच, चार या पाँच मैच के रिकॉर्ड देखे जहाँ पर इन्होंने चार विकेट, तीन विकेट, दो विकेट निकाले हुए। आज की मैच के अंदर मैंने उनको वाइस कैप्टन किया, लेकिन वो सब्सिट्यूट वाला नियम है ना, ये भाई साहब ने शायद ये भाई साहब यहाँ पर सब्सिट्यूट हो गए, एक भी ओवर की गेंदबाजी नहीं की। भाई ऐसा कौन करता है यार, मिस के <laughs> कसम से अपनी टीम हार गई, लेकिन इसके बावजूद ये बंदा ओवर्स करने के नहीं, नहीं आया। तो दो चीज़ हो सकती है, या तो इनको सब्सिट्यूट किए, किया गया हो या फिर कोई इंजरी इश्यू हो, दोनों में से कोई चीज़ हो सकती है। बाकी स्ट्राइकर बॉलर से ऐसे लेफ्ट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाज, विकेट टेकिंग कैपेसिटी ज़बरदस्त बंदे हो सकता है अगली मैच के अंदर ऐसे दो से तीन ओवर्स या फिर तीन से चार ओवर्स की गेंदबाजी करवा सकता है। अगर यहाँ से गेंदबाजी करवाई तो याद रखिएगा दो से तीन विकेट जरूर निकाल सकता है। स्टार्टिंग में ऐसे we Suresh A Rishabh start करेंगे, डेथ ओवर्स में गेंदबाजी आई नहीं तो फिर डेथ ओवर्स में यहाँ पर मेंशन नहीं किया मैंने, लेकिन कौन डाल सकता है, डाल सकता है यहाँ से ऋषभ डाल सकते हैं, आफ्ताब ऋषभ कंटिन्यूसली ऐसे डेथ ओवर्स गेंदबाजी है तो इनके ऊपर भरोसा कर सकते हैं या ऐसे डेथ ओवर्स वगैरह में आ सकते हैं। बाकी ऑप्शन सारे ठीक ठाक है और यहाँ से विश्वेश्वर भी एक आधी ओवर्स डाल सकते हैं डेथ में। बेंच में से अगर कोई भी खेलता है तो इनके शर्ट्स वगैरह आपको टेलीग्राम में मिलेंगे। तो अभी के लिए देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी रह सकती है, कौन से प्लेयर को लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ड्रॉप कर सकते हैं।
तो बात करें यहाँ पर विकेट कीपिंग सेक्शन की तो मैं यहाँ से वी राज के साथ जाऊंगा। आप लोग यहाँ से वी नायर या फिर श्री श्रीनाथ के ऊपर ट्राई कर सकते हो। संजू सैमसन तो खेलेंगे नहीं, तो इसके लिए कोई बात करेंगे नहीं इनके बारे में। बैटिंग सेक्शन में से यहाँ से वी गोविंद, पी राज और यहाँ से पी राज, यहाँ से आर राज, आर प्रेम और यहाँ से एस रोजर, जो बहुत ज़्यादा रिस्की है, रिस्की नहीं, ये बहुत ज़्यादा रिस्की है। आप लोग अगर सेफ जाना चाहो तो ऐसे अनस को ले सकते हो, लेकिन अनस काफ़ी नीचे बैटिंग करने के लिए आया था, आठवें नंबर पर बैटिंग करने के लिए आया था, इसके लिए मैं अभी के लिए अवॉइड कर रहा हूँ। बाकी आप लोग सेफ जाना चाहो तो ऐसे अनंत और गणेश को ले सकते हो, आर प्रेम और यहाँ पर रोजर्स की जगह पर। याद रखिएगा भाई, मुझे ब्लेम मत करिएगा, ये मेरे गट फीलिंग के अनुसार जा रहा हूँ, आप अपनी गट फीलिंग के अनुसार भी जा सकते हो। ऑलराउंडर सेक्शन में से ऐसे ए चंद्रन, जे जोस, ए स्केरिया और ऐसे एम रमीन कृष्णा मेरी टीम के अंदर रहेंगे। देखो स्केरिया का सिलेक्शन काफ़ी कम है, लेकिन ये भाई साहब यहाँ से कैप्टन वाइस कैप्टनशिप की चॉइस रह सकता है मेरे लिए। बाकी ऑप्शन सारे ठीक ठाक है। और बॉलिंग सेक्शन में से ऐसे वी ए सुरेश, के आदित्य कृष्णा और पी राज, तीनों को ही विकेट नहीं मिली थी लास्ट मैच के अंदर, लेकिन ये तीनों को ही मैं लेके जाऊँगा क्योंकि कोई भी बॉलर ऐसा है ही नहीं जिनको विकेट मिला हो लास्ट मैच के अंदर। <laughs> बाकी ऑप्शंस की बात करें तो हाँ, जैसे ऋषभ और यहाँ से टी विनिल के ऊपर आप लोग रिस्क ले सकते हो। बाकी अभी के लिए बात करो मेरी टीम की तो इस तरह से रहेगी कुछ के कैप्टन हमारे रहेंगे ऐसे रबिन एम और वाइस रबिन कृष्णन कैप्टन रहेंगे, वाइस कैप्टन ऐसे गोविंद रहने वाले। ज़्यादातर पब्लिक की बात की जाए तो पब्लिक यहाँ से सीधा कैप्टन करते किसको किसको जा रही है, ऐसे रोजर्स को कैप्टन करके, जे जोस को कैप्टन करते हुए जा रहे हैं। आप लोग भी चाहो तो उनको कैप्टन वाइस कैप्टन के तौर पर ट्राई कर सकते हो। बाकी अभी के लिए मेरी टीम इसी तरह से रहेगी। याद रहिए डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम में मिलने वाली है। फाइनल लाइनअप के बाद तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक अटैच किया है, इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे तो टेलीग्राम में जाकर आपको सर्च करना है FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आपको सर्च करना है at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है क्योंकि फाइनल अपडेट और टीम वगैरह आपको इवन मिल जाएगी। तो अगर वीडियो अच्छा लगे वीडियो को आपको लाइक और शेयर कर देना है, साथ ही में यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा क्योंकि आगे आने वाली और अच्छे मैसेज की वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगी। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में एक नए सरप्राइज वीडियो के साथ। तब तक आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छा एनालिसिस करते रहो, अच्छी टीम बनाते रहो, अच्छी विनिंग करते रहो। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।